देखना, बोट पे ध्यान देना, आपकी second class है आज cost की, मैंने first class में cost seat बता दिया था, prime cost बता दिया था, factory overhead बता दिया था, administrative overhead बता दिया था, कुछ information, यानि आपको cost seat क्या है basically, आपका cost seat है एक तरीके से, पी एंडल लेकिन पी एंडल इसको finance में बोला जाता है और costing के अंदर, cost accounting के अंदर इसको cost बोला जाता है इसके अंदर जैसे हम finance के अंदर categorize कर देते थे revenue from operation, other revenue, expense, उसी तरीके से यहां categorize है सबसे पहले heading जो generate होता है उसको नाम देते है prime cost इसके बाद जो heading generate होता है उसको देते है gross factory cost इसके बाद जो heading generate होता है उसको बोलते है net factory cost इसके बाद जो heading generate होता है cost of production इसके बाद जो heading generate होता है COGS इसके बाद जो heading generate होता है cost of sales और last one होता है हमारा sale Prime Cost के अंदर सारे के सारे Direct Expenses है और Gross Factory के अंदर Factory के खर्चे है Basically जो पहले हम Trading Account बनाते थे तो Trading Account को दो पार्ट में इन्होंने डिवाइड कर दिया है Raw Material का खर्चा यहां डाल दिया और Factory में अगर कोई Water Supply का Bill है वो यहां डाल दिया Carriage on Purchase यहां डाल दिया लेकिन आपका और कोई Other Expense, Cantean Expense हो गया या Wages हो गया, तो Productive Wages यहां है और Productive Wages यहां है तो Basically वो दो है, यह Trading Account ही है लेकिन इसको दो के टेक्री में कर दिया, इसमें क्या-क्या Expense आना चाहिए सिर्फ क्या आना चाहिए इसके इन्दर तीन चीज़े आती है, mainly एक तो Purchase आएगा ही आएगा इसमें Plus हो जाएगा Opening Raw Material बिल्कुल Simple है, और Minus हो जाएगा इसमें Closing अगर दे रखा है तो और दो खर्चे और आजाएगा, Productive Wages और Direct Expense ठीक है इन दोनों के बीच में क्या Relation है? Net Factory और Gross Factory के बीच में इसमें बस WIP माइनस करना होगा WIP क्या होता है? Work in Progress इसमें Plus कर देते हैं, Opening और Minus कर देते हैं, Closing First Class में जो मैंने करवाए, जिसने कर रहा हुआ है समझ में आ रहा होगा क्या मैं बोल रहा हूँ इसके बीच में क्या Relation है? इसके बीच में Admin के खर्चे है यानि Office में खर्चे होते हैं जैसे salary दे दिया, telephone का charge, interest charge, bank के interest charge बगएर यह सारे खर्चे इसके बीच में क्या Relation है? इसके बीच में हमारा Opening Stock और Closing Stock और वो है FG वाला यानि Stock हमारे तीन तरीके के हो गए हैं हाँ पे कौन-कौन से तीन तरीके के Stock हो गए है? एक हो गया Raw Material का एक WIP का एक FG का Raw Material वाला तो Prime Cost में WIP Gross से Net बनाने के लिए और FG किस के लिए काम आएगा? Last में Cost of Goods बनाने के लिए इन दोनों के बीच में क्या है Difference is Selling and Distribution Expense बस ये चीज हमें याद रखना है तो हमें एक Question ट्राइ करते हैं पहले हमने Black Format बना लिया Blank Format और पहले लिखा मैंने Prime Cost फिर लिखा मैंने Net Factory Cost फिर Cost of Production यहाँ पर एक Line मैंने खतम कर दिया Gross वाला इसके अद Cost of Goods Sold फिर Cost of Sales फिर Sales Question number हमारे book में एक Given है कहता है Mr. A Mr. A Finish the following data relating to the manufacturing of the standard product during the month gen एक महने का बनाना है Raw material purchase 15,000 है तो ठीक है 15,000 मैं यहाँ लिखे दूँगा Simple तरीके से इसके बाद कहता है Opening Stock of Raw Material 4,000 तो 4,000 मैंने यहाँ लिखा और Closing है हमारा 5,000 तो 5,000 यहाँ लिखा इन दोनों को जब Minus कर देंगे तो आगए 1,000 लेकिन यह तो negative का रहा है कोई बात नहीं यहाँ bracket में डाल देंगा कुछ-कुछ आपको याद आ रहोगा Cash Flow Format जो से किया सा Second Year में उसी टाइप से हमारा Direct Labor यहाँ एगा Direct Labor और Direct Labor हमारा 9,000 यहाँ 9,000 एड कर दिया Machine Hour यहाँ एगा Factory Overhead अब Overhead खर्चे को बोलते है कहता है भई 900 घंटे चला और एक घंटे का 5 रुपए तो 900 घंटे चला और एक घंटे का 5 रुपए तो Total खर्चा Machine Hour सा है 4500 Carriage Inward यहाँ का खर्चा है याद रखना Carriage Inward Direct Expense है तो मैं यहाँ लास रहे गया Carriage Inward और Carriage Inward दे रखा है हमें 1000 कहां की घर पे होगी नहीं चे रखे Carriage Inward है हमारा 1000 Administrative Overhead 20% अब देखो इसको ना हम Work Cost भी बोलते हैं Work Cost यह बात ध्यान रखना है आपको Work Cost इसको हम Work Cost भी बोलते हैं तो Work Cost, Net Factory Cost कहता है Carriage Inward इसके बाद है Administrative Overhead Admin Admin Overhead 20% of Work Cost यानि जो यह result आएगा इसका 20% है तो चलो result निकाल रहे ते हैं 15, 14, 14 और 10, 24 24, 25, 28, 25 इसका 20% ही यह है तो इसका 20% कितना हो जाएगा? 28, 56, 57 कैसे निकाला हमने? 28, 500 इन्टो में 20% इन्टो में 20% इन दोनों को एड़ कर दे अगर हम 28, 25, 33 तो कितना आ जाता है हमारा? 33, 34,200 रुपे यह आ गया cost of production ठीक है? बिल्कुल sequence से चलना है इसके आद कहता है selling overhead selling overhead यहां का part होता है cost of sales से पहले तो selling overhead 50 पर से पर यूनिट sold तो 0.5 पैसा sold तो भाई कितने यूनिट sold किया है यह तो बताओ बाद में कहता है last में 16,000 यूनिट बेच दिया तो ठीक है भाई 16,000 यूनिट बेच दिया है तो इसका खर्चा तो हम मान लेते हैं कितना आएगा 8,000 यूनिट पर यूनिट पर यूनिट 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 इसमें हम प्लस कर देते हैं या प्लस पर यूनिट और माइनस क्लोजिंग एफजी यूनिट ये रहता है हमारा फॉर्मूला तो हमें यहां से कुछ भी निकाल सकते हैं सेलिंग यूनिट दे रखा था 16,000 ओपनिंग एफजी यूनिट आपको दे रखा है 2000 और in fact rate भी दे रखा है तो वो तो हमारा यहां का part है तो प्लस करेंगे ओपनिंग ओपनिंग एफजी आप फॉर्मिट को ध्यान से देखें जो सब कुछ आपको clear होता जाएगा बढ़ा ही आसान है तो कहता है भाई 2000 डेट रुपे के हिसाब से 1.5 यहां थोड़ा में स्प्रिंट है 1.5 कर लेना आप इसको तो यह आगए 3000 रुपे है और माइनस कर देते हैं closing FG closing FG unit तो पता है हमें और closing FG unit देता है यह कि भाई आपका closing FG unit जो है नहीं बताए कोशन ने चलो कोई बात नहीं होगा देखते हैं या नहीं है यह दे रखा है प्लस production दे रखा है कि आपको कितने unit बिल्कुल दे रखा है 17,000 minus closing नहीं दे रखा तो आप find कर सकते हैं 17 और 2 कितने होगे 19,000 और यह कितना होगे 16,000 minus करोगे तो कितना आजएगा 30 100 के आगया हमारा closing तो यहाँ से closing 30 100 तो आगया लेकिन multiply किस से करें समस्या यह है हमें इस question में यह नहीं पता चल पा रहा है कि multiply किस से करना है तो multiply करने के लिए आपको rate जानना है तो rate निकालने का formula होता है formula के basically पता होना चाहिए cost of production जितना हमें बनाने का खर्चा पड़ा divided by production unit एक unit का rate आजएगा वही rate लेके चलेंगे cost of production देखो क्या है 34,000 unit कितने बनाए हमने question में दे रखाए 17,000 कितने आगे इसको 2 से multiply करेंगे तो यह आगे 62 इसको minus कर देंगे ठीक है तो अगर मैं इसको solve करूँ तो क्या आता है 34,200 plus 3,000 minus 62 तो यह आगे 31,000 इसमें 8,000 जोड़ देंगे तो 39,000 sales कहता है भाई हमने 16,000 unit बेज दिये 4 रुपए के तो उसको कितने हो गए 64 minus plus 8,000 और minus 64,000 answer 25,000 जो इसके बीच का difference रहेगा उसको हम बोलेंगे profit यह balancing figure है question में बोला गया है कि आपको cost sheet बनाना है और statement of profit and loss तो आप simple तरीके से समझो जो cost of production तक है यह तो हमारा हो गया यह और इसके नीचे का part जो है वो profit and loss है बागे आप एक में करके दिखा दो examiner अपने आप ही अलग-अलग कर लेगा तो cost sheet में क्या है आपको heading पता होना चीए सबसे main point अगर इस question के अंदर मैं highlight करूँ तो आपको यह rate निकालना पड़ेगा यह मैं अलग से highlight कर देता हूँ इस rate को निकालने के लिए क्या formula अपनाई करना पड़ेगा ठीक है और cost of यह कौन सा हमारा यह उसके divided by यह खर्चा divided by unit unit कैसे निकलेगा यह रह formula यहां अगर missing होगा तो कोई भी हम निकाल सकते हैं otherwise unit या तो आपका given हो सकता है अगर नहीं given तो इस formula में अगर आपको opening finish goods देदे और closing finish goods देदे और unit sales देदे तो आप निकाल लोगे आप इस तरीके से apply होगा तो यहां main point आपका यही है इसके अलाबा आपका कोई भी main point नहीं रहेगा अभी एक और question करूआ मैं तो एक बार फटा फट से यह हमारे book के अंदर 1.4 है आपके महिश्वरी मित्तल के book में illustration number 1.4 तो इसको एक बार note करिए फटा फट फट फिर मैं अगले topic पर चलता हूँ इसके अगले topic क्या हमने question ही करने जितने question practice करेंगे उतना ज्यादा हमें समझ में आएगा यह देखते हैं अब एक question हम करेंगे अभी हमने question किया था 1.4 अब कुछ questions ऐसे आपके book में आएगे कि आपको directly reverse करके कुछ answer निकालना पड़ेगा यानि आपको directly वो यह देदेगा cost of goods sold और पूछेगा purchase बताओ तो कैसे करना इसका best तरीका यह है कि हम एक format बना लेते हैं format बनाने के बाद जो जो item है fill कर देंगा जैसे मैंने format तयार कर लिया और format बनाने से हमें याद भी हो जाता है यह yellow मैंने यह सारे points लिख लिए है यह लो हमारे बुक में एक illustration number one है इसमें क्या कहता है opening stock of raw material देता है आपको दस अजार opening stock of raw material दस अजार तो मैंने यहां लिखा opening stock raw material दस अजार यह तो प्लस होना होता है आप बस fill करते जाओ आपको result मिल जाएगा इसके आद बोलता है closing stock raw material ठीक है भाई माइनेस करते हैं क्लोजिंग स्टॉक राव माटेरियर कितने आगे 15,000 राव माटेरियर मतलब कच्छा माल ठीक है इसके बाद expense on purchase purchase expense यहीं पर आ जाएगा direct expense expense on purchase दे रखा है आपको 5000 चलो इसे direct यहां लिखते है 5000 wages दे रखा है आपको wages दे रखा है 50,000 अब यहां पर direct wages है तो मैं यहां लिख देता हूं direct wages और वो दे रखा है 50,000 ठीक है and prime cost भी आपको दे दिया इसने एक लाख और बोलता है purchase बताओ क्या बताओ आप raw material purchase तो कैसे करें बड़ा ही simple जब हम नीचे से उपर जाते हैं तो इस बात को ध्यान रखना है जो plus से उसको minus करेंगे जो minus उसको plus करेंगे तो एक लाख में 50 minus करेंगे क्योंकि प्लस का इटाम है तो कितने बचे 50 50 में 5 minus करेंगे 45 45 में 15 क्या करें प्लस करेंगे 45 में 15 60 60 में 10 minus करेंगे यही question में आपको निकालना था ठीक है question में क्या निकालना था आपने raw material कितना purchase किया answer निकल गया आपका कितना आ गया पचास अजार और भी question देखते हैं इस type का और देखते हैं question number note कर लिया क्या कहता है 1.8 में the book and records of the आनद manufacturing company present the following data labor cost data direct labor 16,000 direct labor कहां आएगा आपको पता है direct 16,000 बस आपको put करना है direct labor के बाद आपको देता है cost of good 16,000 देखो क्या दे दिया है इसने direct यहां की information दी इसने जो हम हर बार निकालते थे आगे question में देता है आपको इसके बाद कहता है inventory raw material का WIP का FG का तो opening stock यहां plus और माइनस closing opening और माइनस closing यह raw material का रहेगा clear तो opening है 8,000 closing है 600 ठीक है कोई दिक्कत नहीं और 8,600 माइनस का 6,800,600 माइनस का ठीक है WIP का देता है तो एकना हमें heading generate करना पड़ेगा यहां मैं थोड़ा सा space कम लूग हमें यहां लिख दिया मैंने gross factory cost इसके बाद हमारा लिख जाएगा net factory cost इन दोनों के बीच में जो gap है यहां पर WIP आगा प्लस opening WIP और माइनस closing WIP opening WIP आपके book में कितना दे रखा है 8,000 closing minus कर देंगा minus 12,000 first class देखोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा यह बिल्कुल फिर तो लगेगा पता नहीं बिल्कुल सिंपल कोशन है finished goods का भी दे रखा है तो finished goods कहां deal करता है यहां पर plus opening FG और minus closing FG क्या दोनों का amount दे रखा है बिल्कुल आसान होगे एक काम तो 14,000 और 18,000 यहां से भी result जो भी निकलेगा भी देख लेंगे आगे देता है selling expense आपको 3400 रुपे selling expense यहां एगा selling expense 3400 इसके बाद देता है आपको journal and administrative expense वो यहां का part होता है admin expense admin expense कितना है आपका 2600 रुपे admin expense के बाद आपका sale for the month ठीक है भाई sale दे रखा इसने तो यहां पर last में लिखने sale और यह sale जो आ गया वो आ गया 75,000 चलो you are required to prepare cost statement manufacturing and कहता है कि आप cost state seat बना दो और goods manufacture and sold profit earn क्या करा यह बताओ यह information है अब देखो मैं कैसे start करूँगा इसके अंदर यह जोड़ दूँ तो हमारा क्या heading generate हो जाएगा यह हां या ना मैं थोड़ा उपर लिख देता हूं अगर confusion है तो यह लो इसमें यह जोड़ दूँ तो यह generate होगा तो कितने होगे 56,59 इन दोनों के बीच का difference क्या होगा profit बताओ क्या आगया 15,600 यह भी result निकाल दिया अब मुझे यहां से यहां जाना है तो यह आगया 4000 minus का अब बताओ यहां से मैं यहां कैसे जाऊं 56,000 को मुझे यहां लेके जाना है 4 minus का है तो नीचे से उपर जाते तो क्या होता है add तो यह कितना होगया अब यह क्या है हमारा plus का यहां से मुझे यहां जाना है minus तो देखो बड़ा ही आसान है result मिलता जा रहा है मुझे अब इसको मैं solve करूँ तो minus का आएगा 4000 again अब मुझे यहां से यहां जाना है plus 4000 यह लो ठीक है अब कोई यहां का खर्चा तो है नहीं भई gross का कोई खर्चा नहीं है तो 0 है यह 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 same आ जाएगा अब इसको मैं minus plus करूँ तो 600 यहां से यहां जाना है क्या करे यह minus 16,000 और plus 600 तो answer आगया 46,000 तो यह 46,000 पता है क्या होगा यह purchase होगा यह लो कितना असने देखो ठीक है यानि एक बार mind में format आगया format लिख लिया फिर तो fill करना है और आपको result मिल जाएगा सौझ में आए क्या है ठीक है साइध यहां पर 60% भी कुछ कह रहा था मैंने ध्यान ने दिया कहता है direct labor जो है 160% of the factory overhead तो direct labor एक point missing हो गया चलो फिर दुबार आ जाएगे यहां क्या दिक्कत है क्या था direct labor यानि जो यह direct labor दे रखा है वो 160% है किसका तो भाई 16,000 160% है तो divided by 160 तो वहां के कितना होगा 100% ही होगा तो answer is थीक है नहीं आहीं समझ में बात देखो मैं कह रहा हूँ कि यह जो दे रखा है मानलो यह है आपका 125 तो मैं बोल रहा हूँ 125 में ना 125% है या फिर मैं बोल सकता हूँ चलो factory overhead मैं बोल सकता हूँ यह 100 है तो 25% जोड के यह है तो 125 बोलोगा है मैं ऐसे ही बोल सकता हूँ जो 125 है ना इसमें 25% पहले से यह जुड़ा हुआ है यानि जो 125% है वो इसका किसका 125% है factory overhead का तो निकाल सकते है तो सेम यहां बोले यह 16,000 जो है 160% किसका है factory overhead कितना होगा 100 तो यहां से 10 तो यहां पर लिखेंगे 10 अब क्या जागा 51,000 ओपर जाएंगे तो क्यावन में 16 माइनिस करेंगे क्यावन चार सो में 16 माइनिस करेंगे क्या आएगा 35,400 और प्लस कर देते हैं 36,000 रुपे इसका अंसर आ गया सभ़में आये क्या कैसे करने देखिए आप, नोट करिए इसको बुक में आप solution देख सकते हो उपर last में इन्होंने combine निकाल दिया है जिसमें कोई दिक्कत नहीं है आप कैसे करोगे देखिए आपके बुक का question number 2 कहता from the following prepare cause sheet तो हमारा जो chapter चल रहा है chapter का नाम वैसे तो introduction है लेकिन इसके अंदर हम cost sheet सीखने है और cost sheet एक kind of pindle होता है cost sheet के अंदर हमने सारे सारे points discuss किये हुए कि prime cost के अंदर क्या-क्या cost involved होगा net factory cost में क्या-क्या cost involved होगा cost of production कैसे निकलेगा मतलब यह सारे points हमने first class के अंदर discuss किया हुए है और उसका वीडियो मैंने YouTube पे भी डाल दिया है first class का जिसने देख लिया उस वीडियो को समझो आगे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आज हमारा यह third class है इसका देखते हैं क्या कहता है raw material दे रख आपको 6000 रुपे का तो raw material जो होगा क्या देता है हमें examiner direct wages यहीं पर आएगा direct wages direct wages है 5000 direct wages के बाद factory overhead directly दे दिया इसने तो मैं यहां एक heading डालूगा factory overhead factory overhead prime cost के बाद आता है और इसने direct factory overhead हमें उजे बता दिया 2400 तो मैं directly लेख रहा हम factory overhead 2400 यानि यहां से prime cost निकल जाएगा और factory overhead आजाएगा opening stock of finished goods and closing stock of finished goods अब finished goods का काम न हमारा COGS से पहले पहले होता है तो यहां मैं plus कर दूँँगा opening stock opening stock और देखो opening stock बताता है यह 800 रुपे का लेकिन इसका unit मैं बत करूँ तो 200 kg है कोई भी production होगा 200 kg 800 रुपे का है closing stock स्रिफ 400 kg बताता है तो मैं minus तो करूँगा closing stock इसमें तो कोई सोचना अली बात नहीं है लेकिन sir 400 kg बताया इसने तो मैं kilo तो minus कर नहीं सकता amount में से मुझे 400 kg का price find करना पड़ेगा ठीक है ना sale of finished product मैंने बेच दिया समान बना के 3000 kg 20,000 रुपे में तो जो यह 20,000 का मैं sales दिखा रहा हूँ यह kilo के terms में 3000 kg है इसका use होना है advertisement and selling expense कहां होता है admin का पाट तो कहां आएगा हमारा तो admin कह रहा हूँ selling and distribution selling and distribution इसने कहा advertisement और यह total देरा admittisement and selling expense 1475 रुपे ठीक है नीचे कहता है desire profit करता है 30% on sales sales के उपर चाहता है के हम यहाँ पे 30% का मुनाफ़ा कमाएं sales के उपर तो sales तो दे रखा है question में इसके उपर 30% यानी profit मेरे से पूछो तो profit हो जाएगा 6000 ठीक है profit क्या हो जाएगा 6000 रुपे अगर मेरे से पूछे cost of sales तो मैं बता सकता हूँ easily cost of sales होगा मेरा क्योंकि 6000 जोडने के बाद बना होगा तो cost of sales आया होगा मेरा बताओ 14,000 cost of sales रहा होगा इसमें 6000 मैंने ऐसे लिखना है इसको 14,000 ठीक है ना 14,000 cost of sales 6000 profit 20,000 का समान बिग गया टोटल अब ultimately मैं starting से लेके चलूँ तो opening finish goods कुछ भी नहीं था यह आ गया 11,000 रुपे का और इसका value निकल के आ जाएगा 13,400 कुछ factory admin वगर है कुछ है नहीं तो same आ जाएगा 13,400 हाँ हमें एक चीज पता है sale kg पता है हमें opening stock kg में पता है अगर मैं इसमें plus कर दू production वो भी kg में सब kg में चलेगा और minus कर दू closing stock kg में तो यहाँ से हम production तो find कर सकते हैं क्योंकि sale kg में पता है हमें 3000 kg और opening stock पता है हमें 800-200 kg production नहीं पता तो x माल लेते हैं minus closing stock पता है हमें 800 kg तो अगर इसको हम solve करें तो 2400 2400 यह आएगा ना जितना माल बनाया है अगर आपने 2400 kg बनाया है उसमें से 200 kg बच गया है तो यही तो बचता है तो मुझे पता है कि मुझे total माल बनाने का खर्चा कितना पड़ रहा है 13400 जिसके अंदर मैं कितने यूनिट बना पा रहा हूँ 2400 तो हमारा पर यूनिट कॉस्ट आ जाएगा पर केजी कॉस्ट निकाला जा सकता है 13400 डिवाइड़ बाए 2400 एक का जाएगा हमारा तो यहां पर देखा जाए तो बड़ा ही सिंपल है यह डिवाइड़ बाए 2400 यह आ गया मेरा 5.58 583 इस तरीके से तो भाई इसका भी वही रेट रहा होगा 5.583 तो मल्टिप्लाइब बाए 400 किलो तो यह आ गया मेरा 223 रुपै माइनस का 223 अगर इस 233 को मैं सॉल्व कर दूँ माइनस 800 तो नेगिटिव का आ गया 1439 अब इसके मदद से हम यह निकाल सकते हैं 13400 में से बताओ माइनस करेंगे तो 11900 67 अब इसको क्या करें एड़िटीजमेंट को एड़ कर देंगे तो जब आप एड़िटीजमेंट को एड़ करोगे तो 14000 बनना चाहिए बन कितना रहा हमारा बताओ कितना बन रहा है 11000 और को इंफर्मिशन तो नहीं है ना 1475 रुपए है 4000 है और को इंफर्मिशन नहीं है तो 13400 माइनस में 1433 और प्लस 1475 तेरा 442 बन रहा है ने क्लोजिंग स्टॉक तो ले लिया मैंने 13442 बन रहा है अब देखो यहां समस्या क्या आ गया हमारे पास हमने सॉल्व कर लिया यानि इसका मतलब सिंपल से वह में देखो तो यहां कुछ ना कुछ हमारा एडमिन जरूर होगा कितने यूनिट लिखा है मैं अच्छा 400 मैंने 800 kg लिख दिया चलो 400 kg कर देते हैं कोई बात नहीं कंफीजन वाली कोई बात नहीं है तो 200 यह कितना जाएगा अठाइस सो तीरह हजार चार सो 4.78 चलिए 4.78 इन टू में 400 मैंने पहले भी 800 ही कर दिया था 1914 नेगेटिव का यह आगया 1114 1115 कर देते हैं ठीक है न डिजिट सेम हो जाएगा 1115 माइनस में कर के देखते हैं 13400 माइनस में 1115 12 200 और प्लस अगर मैं 1475 करता हूं 13760 देखो फिर भी यहां हमारा देखो मैच नहीं हो रहा किसका चलो 12, 13, 2, 3 रुपे छोड़ो मैं यहां concern क्या आप आपको बता रहा हूं यह मैच नहीं हो रहा क्योंकि अगर मेरा यह 20,000 था यह 14 था यह इसका मतलब मेरा कुछ ना कुछ तो यहां admin है जिसके वज़े से मैच नहीं हो रहा क्योंकि इन दोनों का और इसका total 14,000 बनना चाहिए क्योंकि 20,000 अगर हमें देता है यह sales और हमें बताता है 6 तो 14,000 यह है तो यहां जूड़के तो 14,000 यह बनना चाहिए लेकिन 14,000 क्या बन पा रहा है नहीं बन पा रहा है एक पार starting से total check कर लेते है starting से देखते है raw material कितना दे रखा है हमे 6000 दे रखा है raw material और raw material तो question में थोड़ा सा correction किया हमने क्या correction किया 17, 15 हमारा क्या माना जाएगा advertisement admin cost हम अभी नहीं निकाल पाएंगे तो इसका मतलब अब इसमें जोड़ोगे तो क्या बन गया 14,000 ठीक है ना तो answer में आप क्या करना question में क्या करना है उसको जो 1475 है उसको काट के ये कर देना तब जाके हमारा कहीं ये ठीक बन पाएगा नहीं तो last तक हमारा 200 कुछ रुपए का फरक आएगा इसमें ठीक है अब question number कुछ साथ हमारा ये 2 2 एक बार note करिए फिर मैं आप करूँगा इसके बाद 3 बस इसको ठीक कर लेना आप 32 और 32 सो डिवाइड करके इसका रेट या जाएगा और उसके बाद ठीक कर लेना नहीं ठीक रहेगा लेकिन question number 3 देखिए कहता compute the manufacturing expense from the following data manufacturing expense निकालना है यानि यहां पर कुछ है balancing figure यह निकालना पड़ेगा manufacturing expense कहा आता है यहां आते हैं तो यह डिजिट निकालना है आपको क्या देता opening stock of raw material 5000 तो हमारा raw material यहां पर आएगा इसमें plus करते हैं opening stock ठीक है ना अब देखा जाए तो opening stock कितना है भाई opening stock है हमारा 5000 तो 5000 इसमें से minus कर देंगे closing आगे दिखेगा तो purchase दे रखा है 25,000 सीधा outside में लिख देता हूँ expense on purchase दे रखा है यहां पर तो यहीं पर आ जाएगा expense on purchase यह दे रखा है 1000 direct wages दे रखा है यह भी यहीं आएगा सारा पार्ट यहीं कहीं है direct wages दे रखा है आपको 20,000 basically यह पूरा question नहीं है मैंने format तो पहले से बना रखा है आपका direct expense दे रखा है यह भी यहीं आएगा तो मैं थोड़ा सा format में change कर देता हूँ यह यहां की information जादा है plus direct expense एक हजार रुपए इसके बाद closing stock of raw material minus कर देता हूँ closing raw material मेरे पास space नहीं है मैं यहां लिख देता हूँ और इसे मैं यहीं minus करके दिखा देता हूँ ठीक है manufacturing cost दे रखा है हमें 80,000 manufacturing cost है हमें निकालना क्या है expense तो यहां पर manufacturing cost पता ही क्या है prime cost एक वार्ड और पता चलिए हमें कि prime cost को manufacturing cost भी बोलते है ठीक है तो यहां पर हमें दे रखा था manufacturing cost अब हम क्या करते हैं जो भी balancing figure निकल रहा हो यहां अगर इन सब का total AC है तो ठीक ठीक है ना अगर इन सब का total है 80 तो ठीक ही था अगर कुछ कम पढ़ रहा है तो वो क्या होगा manufacturing expense होगा तो चेक करते हैं 25,000, 1,000, 20,000, 1,000, minus 2,000 और minus 80,000 कर दे 35,000 कम पढ़ रहा है तो यहां आगे हमारा plus manufacturing expense यह आगया यह लो 35,000 यह balancing figure है सब्सक्राइब आए क्या तो इसमें पूरा कुछिशन नहीं करना दा शर्फ manufacturing तो एक नाम और पता चला prime cost को हम क्या बोलते हैं manufacturing cost यह भी note में आपने लिखना है ठीक है क्योंकि examiner कुछ भी दे सकता है note करिए इसको आपके book का question number 5 question number 5 में क्या है कहता है below is the आपके कुछ expenditure दे रखे है manufacturing product यह के और हमें एक prepare करना क्या है prepare a cost sheet cost sheet बनाना है raw material दे रखा है 28,000 देखो format ना में पहले ही बना लेता हूँ ताकि आपको problem ना हो आप भी exam में पहले format बना सकते हो अंदाजे के साब से तो सबसे पहले मैंने लिखा purchase of raw material raw material raw material कितना है 28,000 इसके बाद fuel fuel क्या होता है हमारा diesel वगरा factory overhead में चले जाएगा मैं यहां factory overhead में काफी सारी चीज़े हैं तो मेरे पाद space नहीं है तो मैं working note लिखाँ यहां लिख देता हूँ तो देखो जैसे मैंने तो बना लिया heading डाल दिया अब तो आ नहीं रा तो कोई दिक्कत नहीं है मैं यहां working note डाल देता हूँ और यहां लिख देता हूँ working note नंबर वन factory overhead यहां सारी factory overhead की detail लिख दूँगा मैं नंबर वन fuel 6900 अब electrical electric power यह भी यहीं डाल देता हूँ 1300 चालेश process and general wages अब process and general wages यहां पर पता नहीं चल रहा कि किस regarding दिया है productive है non productive किसी गाम को process करने के लिए है तो मैं यहां पर भी wages डाल सकता हूँ और यहां पर भी वो मेरी इच्छा है जो हमें लगता है सबसे ज़्यादा best decision हमारा own रहेगा वो हम लिख देंगे तो अभी देखते हैं साइद आगे कोई hint मिल जाया है अभी इसको नहीं लेते repair repair कहां जाएगा factory में जाएगा 2400 repair के बाद दे रखा है आपको haulage यह भी ही जाएगा क्या होता ह haulage बताओ haulage होता है हमारा कितना है यह यह फिर आपने बताए नहीं 63500 क्या था अच्छा ठीक है 1060 अब haulage क्या होता है आप जनरली देखा होगा अपने कि जैसे कि आपने देखा होगा लुहार वगएरा जो काम करते हैं छेनी वगएरा बनाते हैं जो वो टूल्स बनाते हैं वो पीट पीट के बनाते हैं उसको गरम करके तो उसे haulage बोलते हैं ठीक है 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 हमर से हमरिंग करते हैं उसके उपर वहाँ से वर्ड आता है इसका haulage तो यह फैक्ट्री में ही काम चलता है हमारा नॉर्मली लाइट अब वाटर तो लाइट अब वाटर एड्मिन भी हो सकता है और फैक्ट्री भी हो सकता है वाटर भी है तो मैं यहीं पर डाल देता हूँ फैक्ट्री में लाइट अब वाटर अमाउंट चार सो रुपए सिक्स पॉइंट रेंट एंड इंसॉरेंस यह तो भाई एड्मिन का ही पार्ट है तो यहाँ डालते हैं एड्मिन इसको डबलू सी डबलून टू डाल देता है वर्किंग नोट नमबर टू अड्मिन अड्मिन एक्सपेंस अड्मिनिस्ट्री टीव एक्सपेंस पॉइंट नमबर वान रेंट बताओ कितने का है 2000 का Rent के बाद अब Rate and Insurance भी यहीं का होता है 300 तो यहीं 2000 लिख देते है इसके बाद Office Salary and General Expense ठीक यहीं डाल देते है Office Salary कितना है 7,000 इसके बाद administration office का यह तो यहीं आएगा ही आएगा 5000 यह 2000 है इसके बाद depreciation on machinery यह factory का आता है कितने रुपे बस complete अब कहता है quintal manufacturing कितने quintal manufacturing करें इसने इसने 7200 quintal manufacturing करें 17200 quintal तो quintal क्या होता है measurement होता है जैसे ton होता है न ऐसे quintal होता है ठीक है तो 17200 इसने quintal manufacturing करा prepare cost it an item एक item छोड़ दिया हमने वो क्या था हमारा power wages तो हमारा normally कुछ नहीं दे रखा इसके अंदर इतने सारे हैं यहाँ पर आपका तो मैं यहाँ का मान लेता हूँ wages मैं जम्शन ले रहा हूँ इसके लिए note दूँआ wages कितने रुपए का था 63,500 ठेक है clear इसको total इहाँ कर लेंगा इसको total इहाँ कर लेंगा इसका 14,600 यह लोग बड़ा असान हो गया हमारा 14,600 इसका 12 और 2 14,000 14,300 अब यहाँ पर ना कोई opening stock है ना closing तो इसका ऐसा काम है जो बनाया है सब बेच दिया कुछ बचाता ही नहीं है यह प्राइम कॉस्ट निकालते है प्राइम कॉस्ट आएगा हमारा 28,000 और 63,500 यानि 91 अब प्लस 14,600 10 6,100 14,300 120 400 कुछ बचा ही नहीं यह भी सेम आ गया यह भी सेम आ गया प्राफिट तो बताए नहीं इसने प्राफिट कोश्ट में बताए नहीं तो बस हमने लास्ट कोश्ट छोड़ देना है कहां कॉस्ट आफ सेल्स तक या फिर कॉस्ट शीट का पार्ट मैं बोलू तो कॉस्ट आफ पॉड़क्शन तक ही छोड़ दूआ अगर आगे का फिनिस गुट से रिलेटिट कोई ट्रांजक्शन नहीं नहीं तो आपको कहां कॉस्ट आफ पॉड़क्शन यही कॉस्ट शीट है वैसे भी इस कॉस्ट आफ पॉड़क्शन के बाद का पार्ट हमारा प्रॉफिट एंड लॉस माना जाता है ठीक है क्लियर है मैंने आगे तक फिल कर दिया और कुछ नहीं कुश्ट नमबर कुछ सा था हमारा फाइव नोट करिए देखो वर कॉस्ट जो है यहाँ पर थोड़ा आपके आंसर से अगर चेंज आ रहा है तो सरिफ जो मैंने यह दो हजार रेंट लिया है इसको अजंशन कहां के लिए लेना है फेक्टरी का वहाँ दो हजार जोड़ते ही हमारा क्या हो जाएगा 16,600 और 16,600 जोड़ते ही हमारा हो जाएगा दस अजार आठ आठ हजार एक सो होगा ना चार सो थोड़ी होगा फिर यह इंसॉरेंस भी यही डाला है ठीक है समझ रहे हो ना यह दोनों पार्ट उसने यहाँ पुट कर दिया तो हमारा अंसर सेम आ जाएगा तो हमने ऐसे किया है तो यह भी ठीक है यह गलतनी अजम्शन है दोनों के लिए नोट दे देंगे क्लियर अब नोट कर लिजा आपके बुक का कोश्चन नमबर 6 कहता है from the following information प्रिपेर कॉस्चीट तो कॉस्चीट ही बना रहे है अभी तक तो तो जितने भी कोश्चन है सब में क्या बनाना है एक ही कॉस्चीट कहता है कॉस्ट आफ मटीरियल पंदरा पर यूनिट भाई, पर यूनिट का मटीरियल है लेबर दे रखा है साथ रुपए पर यूनिट फैक्टरी ओवर हेड दे रखा है सारी इंफर्मिशन दे रखा है तो सबसे पहले हमें देखना क्या है ओपनिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक भी दे रखा है सेल दे रखा है तो यहाँ पे आपके बुक का कोश्चा नंबर 6 कॉस्ट मटिरियल 15 रुपए पर यूनिट तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ कॉस्ट आफ मटिरियल पंदरा रुपए अगर मुझे यूनिट पता चल जाए तो मल्टिप्लाई करके मैं यहाँ पे इसका रेट निकाल लूगा यूनिट पता चल जाए और यह यूनिट वही यूनिट होता है जो प्रोडक्शन में काम आता है तो मैं यहाँ पे अगेन फॉर्मूला पुट करूँगा सेल ओपनिंग स्टाक प्लस प्रोडक्शन माइनस क्लोजिंग स्टाक तो यहाँ पे देखो आपको सेल यूनिट दे रखा है कुश्चन में 10,200 और ओपनिंग भी दे रखा है बताओ ओपनिंग 500 और FG की बात करेंगे हम सीधा और क्लोजिंग ओपनिंग का रेट वगएरा तो बात में देख लेंगे पहले हमें प्रोडक्शन तो बता चले तो 2500 प्लस का आएगा माइनस हो जाएगा तो 10,000 तो प्रोडक्शन कितने हुए 10,000 यूनिट कुश्चन में दे रखा है चलो मैंने देखा हिंट में दे रखा है हिंट से क्या मतलब है आपको तो कुश्चन से देखना है एक्जाम में थोड़ी हिंट मिलेगा आपको पोड़ेक्शन हमारा 10,000 है अब 10,000 है तो भाई ये 10,000 का कॉस्ट खरीदा होगा यानि ये होगा हमारा 1.5,00,000 का ठीक है 1.5,00,000 रुपए का है हिंट एक्जाम में नहीं मिलेगा आपको लेबर कॉस्ट 7 रुपए अब लेबर कॉस्ट कौन सा है भाई बता दो डायरेक्ट है इंडायरेक्ट है फैक्ट्री ओवर है अलग से दे रहा तो डायरेक्ट ही होगा लेबर कॉस्ट 7 रुपए 10,000 70,000 लेबर कॉस्ट का है फैक्ट्री ओवर हैड चलो ये तो बहुत अच्छा गाम किया कैल्कुलेट करके दे दिया इसने 40,000 एड्मिन ओवरहेड भी ये भी 40 एड्मिन के बाद आगे देता है सेलिंग ओवरहेड 2.5 पार उनिट तो भाई 2.5 पार उनिट इंटू में कितने उनिट बेचे 10,000 250 मैं मल्टिप्लाइ बाद में कर लूँगा ओपनिंग स्टॉक यहां आएगा प्लस ओपनिंग स्टॉक 500 यूनिट है जिसके कीमत इसने बता रखा है 20 रुपे के हिसाब से तो कितने हो गए 10,000 माइनस कर देंगे क्लोजिंग 500 यूनिट रेट का तो पता नहीं है तो निकालेंगे कहता है प्रॉफिट रखेंगे 20% on sales कोई बात नहीं भाई प्रॉफिट 20% on sales है तो sales कितना है हमारा लेकिन कितने रुपे का यह नहीं पता कितने रुपे का sales है यह नहीं पता बस यूनिट बता दिया तो यूनिट बताने से तो हमारा amount तो नहीं आएगा जो percentage है वो amount पे निकलेगा हमें सही देखना है चलिए हम स्टार्ट तो करते आगे सत्तर कितने हो गए यह हमारे prime cost दो लाख बीस हजार दो लाख साथ हजार और तीन लाख तीन लाख unit बनाया आपने रुपे का समान बनाया तो rate जो आएगा निकलके वो आएगा तीन लाख और divided by तीस रुपे का rate बनके आया दस अजार से divide करेंगे न तो इसका भी दस रुपे के हिसाब से 30 तो 70 बचे अब positive आया है जाद तर यह negative आता था अब positive आ गया तो तीन लाख प्लस में पच्छिस सो यह आगा तीस पच्छिस सो ठेक है अब 2.5 इंटू में दस दो सो पचास यह जो खर्चा आया वो आया 25 छेस सो पच्छिस प्लस 30 पच्छिस सो यह आगे है 328 125 ठेक है कहता है भाई sales जो होता है हमारा वो होता है cost प्लस में जीपी यह होता है sales cost प्लस में जीपी sales का तो पता नहीं हमें x cost जरूर पता चल गया 328 120 फिर question raise करोगा सर इससे पिछले वाले में तो आपने direct 6000 निकाल दिया था वहाँ पर sale दे रखा था sale पूरा गीवन था 20,000 उसके उपर 30% बोलड़ा तो direct निकाले यहाँ sale नहीं पता हमें इसलिए यह हमें use करना पड़ेगा जीपी कितना है कितने परसेंट है हमारा 20% तो 20% कैसे निकालेंगा x by 5 ऐसे निकालते हैं न 20 x की value solve करेंगे तो क्या आजाएगा यह minus करेंगे तो solve कर लेंगे पांस से multiply और 4 से divide यह लोग सेल निकल के आ गया 56 .25 मेरा भी आ रहा है मैं छोड़ रहा हूँ इसको ठीक है न मैं ले नहीं रहा into 3, 2 8, 1, 2, 5 यह आ गया मेरा profit 8, 2, 0, 3, 1 .25 आ रहा है मैं छोड़ रहा हूँ यही तक रहने देता हूँ ठीक है न तो यह बन गया हमारा क्या cost rate हमारे book का question number था यह 6 था question number यह हमारा है 6 note करिए question number 7 में बहुत सारे information दे रखा है यह question सरिफ इसलिए दे रखा है यहाँ पे ताकि आपको याद हो जाए कौन से information कहां पे लेना है और बागी कोई काम नहीं है तो हम देखते हैं इसको एक एक करके put करते हैं सबसे पहले दे रखा है raw material purchase 33,000 raw material purchase 33,000 इसके बाद productive wages productive wages तो ही आएगा wages 35 productive wages के बाद आगे क्या दे रखा है हमें direct expense वो भी यह आएगा 3000 इसके बाद दे रखा unproductive wages factory overhead मैं तो working note लिख रहा हूं मैं factory overhead point number one unproductive wages wages amount क्या है 10,500 factory rent यहीं आएगा factory rent बस आपने ध्यान रखना है और कुछ भी नहीं है इस चप्टर के इंदे 7,500 factory rent के बाद है factory lighting यह भी यहीं आएगा factory lighting 22 इसके बाद है motive power अब ही motive power कहा आएगा factory में लिखेंगे motive power इसके बाद है आपका haulage अभी बताये था amount 3000 इसके बाद director fee यह admin का part है पहले इदर वाला खतम करते हैं director fee यहां works के related है और director fee office से related है तो पहले जो director fee work है यहां आएगा works से related 1000 depreciation देखो plant and machinery का सरिफ यहां लिया जाएगा plant and machinery plant and machinery का क्या amount है मारा 2000 एक मैं working note number 2 बनाने जा रहा हूँ यहां पे जिसको नाम दूँगा मैं admin working note number 2 अब अब अगें देता है यहां पे office building का depreciation भाई तो यहां आएगा एक हजार डिलीवरी वेन वेन का आपका तो एक और बना लेते हैं हम यहां पे यह बना लेता हूँ मैं नहीं यहां कम पड़ जाएगे जगे इस साइड बना लेते हैं selling and distribution ठीक है point number one डिलीवरी वेन का debt बस 200 रुपए bed dates अब bed dates मैंने class में समझाया था कहीं भी हो सकता है यह तो finance का normally आप selling का पार्ट मानना bed dates को ठीक है तो bed dates 100 advertisement advertisement 300 sales departmental salary यहीं आएगा 500 रासों दूसरे साइड डारेक्टर फी ओफिस एड्मिन में amount इसके बाद factory cleaning 500 यह जाएगा फेक्टरी में sundry office expense admin में 200 expense estimating factory में अनुमान लगाने किसी प्रोजेक्ट का 800 factory stationary इसके लेक्टरी फेक्टरी फेक्टरी स्टेशनरी 750 बहुत जाता हो गया फेक्टरी में तो office stationery 900 अब जगह यहां भी कम पड़ गई लीगल एक्सपेंस ओफिस इंसॉरेंस यहां लिखते हैं ओफिस इंसॉरेंस कितने पांसो लीगल एक्सपेंस भी यहां आएगा यह एड़ोकेट का खर्चा होता है यह लाइसेंस बगएर है रेंट वेयर हाउस कहा होता है भाई वेयर हाउस अब क्या करें बताओ मैं इधर लेके जा रहा हूं इसको इसको मैं कंटीनियू कर रहा हूं कंटीनियू यहां पर क्या है हमारा रेंट आफ वेयर हाउस तीन सो रुपए अब कीप ओफ डिलीवरी वेन कहाएगा अब कीप रख रखाओ खर्चा डिलीवरी वेन का ये भी कम नहीं पड़ जाए बैंक चार्ज आफिस पचास रुपए कमीशन अन सेल्स सेलिंग में अमाउंट लूस टूल्स रिटन ओफ फेक्टरी में कितने का रेंट अन टेक्स ओफिस देखो पहले भी रेंट एक्स फेक्टरी में भी लिया गया था लेकिन मैं यहां भी ओफिस में ही मानूँगा पांसो अब बस खतम होने वाला आएगे कहा जाएगा फेक्टरी में इससे आसान कोश्चन तो कुछ भी नहीं है यह तो बस फाल तुम्हें दे रखा था इन्होंने नीचे कहता है टोटल आउटपूट आपका जो इसने करा है प्रोडक्शन दस हजार टन ना ओपनिंग ना क्लोजिंग सब बनाए सब बेच दिया इस दस हजार टन का कोई काम नहीं है बस अब टोटलिंग का काम है हमारा हाँ यह कब काम आता है जब ओपनिंग स्टॉक दे दे क्लोजिंग स्टॉक दे तो प्रोडक्शन वगरा से हमें रेट वगरा निखालने के बाकि अगर ओपनिंग नहीं है ना तो कितने यूनिट बनाया कोई मतलब नहीं यहाँ पर होता 33 37 चलो इसका 4300 इसकार है मेरा आप भी क्रॉस वेरिफाइ करते रहना कुछ तो था ही निगोश्चन में आप भी बोलोगे फाल्टो में टाइम खराब कर दिया बस ठीक है cross verify करना चलिए prime cost इसके जगा लिखते है working note number 1 जो कि आ जाएगा इसके जगा पर लिखते है working note number 2 जो कि आ जाएगा अब इसके आगए आजाएगा working note number 3 4 3 00 बस अब total तीन हजार यह आगए 71 37 350 108 3 5 0 किसका गलत है total क्या 1 0 1 0 8 0 5 0 है total एक बार चेक को हो भाई देखो गलत पता ही क्यों लग रहा है इधर मेरी ध्यान से देखना यह जो rent है ना आपका एक मिट वेयर हाउस का यह rent इन्होंने मान लिया होगा admin में बस वेयर हाउस ओफिस में भी होता है कई बार हमारा अजम्शन है जादे तर फेक्टरी में होता है तो इस वे ऐसे होगा बाकि हम फाइनली देख लेते हैं एक बार प्लस पांच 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 वन थ्री नाइन वन वन थ्री नाइन इसका total चेक करो क्या सही है यह नाइन के जगह पे यानि वही तीन सो का फरक आ रहा है ठीक है ना वेर हाउस सेलिंग यहां और वो भी वेर हाउस देखो कहां मान रहा है कौन सा वेर हाउस ता देखें एक बार पता नहीं वह यह ने तो सेलिंग में मान लिया फिर वन वन थ्री नाइन अब यहां सही हो जाएगा जाके अगर यहां सही नहीं है तो फिर तो कर बढ़ है 118200 सही है ना तो वो बस 300 रुपए रेंट जो था उसने मान लिया ओफिस का भी नहीं माना, selling department का माना हुआ है तो हम तो वहां का मान रहे हैं सेल्स डिपार्टमेंट कम्प्लीट कोशन, कोशन नमबर था 7 अब इसे नोट करिया है देखना अपने बुक का कोशन नमबर 8 कहता है प्रपेर कॉस्ट शीट सोदा टोटल कॉस्ट प्रोडक्शन कॉस्ट अफ प्रोडक्शन बताना है एंड कॉस्ट पर यूनिट ऑफ कुड्स मैनिफेक्चर जो हमने माल तैयार किया है एक यूनिट का कितना कॉस्ट है वो भी बताना है बाइद कंपनी फॉर्दा मन 2016 और सो फाइंड आउट कॉस्ट ऑफ सेल्स कॉस्ट ऑफ सेल्स भी बताना है तीन चीज़े बूची गई है अगर इसमें ध्यान से देखो तो अंडरलाइन कर सकते हो तीन चीज़े को एक तो टोटल कॉस्ट ऑफ कॉड़क्शन यानि हमें यह बताना है कॉस्ट ऑफ प्रड़क्शन सेकिंड हमें बताना है पर यूनिट ऑफ गुड्स एक यूनिट का कितना है जो कि हम नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइट कर देंगे तो पर यूनिट आ जाएगा थार्ड कॉशन है कॉस्ट तो सबसे पहले स्टॉक ऑफ रॉव मेट्रियल और फर्स अपरेल तो मैं यहां लिख देता हूँ ओपनिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक कितने चलोसिंग स्टॉक कर दूँ जिसका कॉस्टिंग हमें कितना गीवन है हमें गीवन है 45 तो माइनस कही है प्लस पर्चेज यहीं पर कर सकते हैं और इन तीनों को बोल देते हैं रोव मट्रियल कंजूम परचेज गीवन है अठाइस अजार इसके बाद आगे कहता है मैनिफेक्चरिंग बेजिस यह भी यहीं आएगा मैनिफेक्चरिंग मैनिफेक्चरिंग बेजिस साथ हजार इसके बाद है डेप्रीशेशन अन प्लांट फेक्टरी का है डेप्रीशेशन अन प्लांट यह दे रखा है पंदरा सो इसके बाद लॉस अन सेल अफ प्लांट अब देखो लॉस अन सेल अफ प्लांट यह तो नॉर्मल मानों यह अगर अगर नॉर्मल है तो यहां नहीं आए लॉस यह तो लॉस अन सेल है ना सेल तो नॉर्मल हो सकता है तो यहां नॉर्मल लिख लेते हैं लॉस अन सेल आफ प्लांट लॉस अन सेल अफ प्लांट कितना है हमारा तीन सो है ठीक है फैक्टरी रेंट एंड रेट्स यहीं पर आएगा रेंट फैक्टरी रेंड एंड रेट्स यह तीन हजार है ओफिस का रेंट एडमिन का पार्ट है ओफिस रेंट और ओफिस रेंट जो है वो हमारा पांसो रुपे जर्नल एक्स्पेंस यह भी यहीं आ जाएगा जर्नल एक्स्पेंस और जर्नल एक्स्पेंस कितना आएगा हमारा 300, office related मान रहे हैं, discount on sale selling expense में होगा तहीं हाँ पर selling and distribution expense यहाँ पर आएगा discount on sale on sale 400 है चलो 400 कर दिया discount on sale 300 रुपे ठीक है advertisement expense यहीं आएगा बताओ advertisement कितना है हमारा 600 रुपे advertisement का income tax हमारा इसका पार्ट ही नहीं होता मैंने लिखवाया था कुछ खर्चे ऐसे हैं जो कि finance cost होते हैं income tax, preliminary expense return off तो यहां का पार्ट नहीं है, इसको लेना ही नहीं है the number of unit produced during the July total unit जो produced किये वो 3000 unit इसने बना के तैयार किया the stock of is 200 and 400 एक चार को एक साथ 2016 में हमारे पास opening stock है unit wise जो दे रखा है वो 200 unit ठीक है और दे रखा है आपको 400 closing यानि 37 2016 में closing 400 लेकिन जो opening है इसका price भी दे रखा है 2800 closing का price इसने नहीं दिया all the units sold during the month एक भी unit हमारा नहीं बचा बाकी सब बिग गए तो सबसे पहले यहां पर मैं लिख देता हूँ opening finished goods finished goods 2800 question में given है सारे unit बिग गए है हमारे कहता है जो भी बचा हमारे उस तरीके से बिग गए है तो sales unit क्या होता है formula में sales unit is equal to opening stock unit plus production unit minus closing unit sales unit नहीं पता तो sales unit निकाल लेंगे opening stock unit कितने है plus में minus closing closing कितने थे तो हमें पता चलिए भाई sales कितना हुआ था minus करेंगे 26 और 2 800 unit sold किये है ठीक है अब हम यहां से minus करेंगे closing stock unit closing finished unit कैसे आएगा 400 multiply rate rate कैसे निकालेंगे पहले हमें यह cost जानना होगा ठीक है ना तो पहले हम इसका calculation जब तक नहीं करेंगे नहीं जान सकते हैं उपर का टोटल आगे है तीन हजार माइनस में पैंतालिस सो प्लस अठाइस हजार 1500 और प्लस माइनस 28,000 26,500 और इसमें 7,000 ऐसा एकी लिस्टीशन भी है 33,500 प्लस पंदरा सो प्लस तीन सो प्लस तीन हजार 38,300 प्लस तीन हजार यूनिट बनाने के लग दे है ठीक है ना तो पर यूनिट कॉस्ट पहले सबसे पहले आंसर कॉस्ट और प्रोडक्शन इस इगल टू 39,200 पर यूनिट कॉस्ट क्या आएगा 39 डिवाइड़ बाए तीन हजार यह आगे हमारा 13 रुपे 13 ही मान लेते हैं ठीक है तो 13 रुपे अगर मैं मानता हूं यहाँ 400 इंटू में 13 5200 तो अठाइस सो माइनस में 5200 चौबिस सो 49,200 माइनस में 24 चौबिस सो चौबिस आठ सो अब प्लस कर देते हैं 300 और 600 यह आंसर आगे cost of sales 3700 एक तो यह आंसर हो सकता है दूसरा आंसर क्या आओ सकता है हमें जो लॉस माना है हमने उस लॉस को हटा दे तो एक और आंसर जनरेट हो सकता है हम यहाँ पर नोट देंगे loss on sale of plant treated as normal loss ठीक है अगर abnormal हम मानते हैं तो कहां रखेंगे यहां रखना ही नहीं यहां से अटा देंगे हमने क्या माना इसे normal तो हमने यहां एड़ कर दे clear है तो question में देखो यहां पर बूला हो है हमारे वैसे answer में तो आपको prime cost थाए 3500 देखेगा जो की match है हमारा उसके बाद match नहीं आ रहा क्यों नहीं आ रहा भाई क्योंकि हमने 300 रुपे का cost लिया है तो उसके हिसाब से आगे भी vary कर जाएगा ठीक है नोट करिए आपका question number 8 question number 9 देखते है question number 9 में कहता है from the following particular relating to 2017 have to the taken a following of chemical of work manufacturing selling and chemical mixture यहाँ पर कुछ chemical mixture है जो finished goods बनेगा आपको stock तीनों का देता है raw material का है तो यहाँ जाएगा two opening stock two कह रहा हूं मैं opening stock raw material वाला यहाँ ले लेंगा जो की कितना है हमारा 2000 किलो 2000 रुपे का मैं सीधा रुपीज लिख रहा हूं इसके बाद आपका है यहाँ पर finished mixture यानि यह finished goods है raw material का ले लिए 2000 finished mixer यानि finished goods का तो यहाँ जाएगा plus opening FG 1750 अब यह पता है कितने किलो है 500 किलो मैं लिख लेता हूं यहाँ चलो factory store factory store पता है क्या होता है WIP तो एक step मेरे को increase करना पड़ेगा net से पहले मुझे बनाना पड़ेगा मैं यहाँ बना लेता हूं gross cost क्योंकि working note में लेके चलूंगा इसके बाद आ जाएगा यहाँ पर plus opening WIP जो की 7250 है इसके बाद जो यहाँ generate होगा net factory cost generate हो जाएगा ठीक है ना purchase raw material का है तो raw material का purchase किया तो यहाँ जाएगा plus purchase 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 किया इसने एक लाख असी अजार रखा लेकिन यह 160 kg है ध्यान देना आगे factory store के लिए 24 250 पर्चेज तो factory के लिए मैं यहाँ note बना लेता हूं factory overhead पहले और scrap है तो sale finish का तो हमारा आगे यहाँ पर 918 ठेक है यह sale अब यह आगे scrap तो scrap क्या करते हैं हम या तो factory से minus कर देंगे या फिर minus करेंगे prime cost में तो मैं factory से minus करूँगा इसे दोनों जगह से scrap हो सकता है less scrap मैंने आपको बताया था अगर material का scrap है तो यहाँ minus हो जाएगा लेकिन अगर factory का scrap है तो factory overhead में से minus हो गया है तो factory का scrap sold कर दिया 11670 इसके बाद कहता है wages factory का wages है हमारा फिर power है power कहां जाएगा हमारा और factory overhead में हमारा power कितने का है 3400 लेकिन wages तो यहीं आएगा अब wages में बताया नहीं कौन सा है तो मैं मान लेता हूँ भाई यहीं का होगा एक अथतर छेसो पचास depreciation और machinery machinery यहीं पर आएगा depreciation और depreciation amount कितना है अठारा हजार salary factory के अंदर का salary है तो salary factory का salary बहतर अब office का है तो एक admin का बना लेते है admin expense यहाँ office का salary आजेगा admin का है हमारा 37 selling का है तो selling and distribution का डाल देते है एक तालिस अजार पांद सो चली अगले point पर चलते है expense कहता है direct है तो यहाँ जाएगा अठारा जार office का admin में आ जाएगा selling आ जाएगा आपका अठारा हजार raw material का यहाँ minus हो जाएगा amount WIP का यहाँ minus closing WIP क्या है यह 1200 kg है चलो अब इसको देखते है closing WIP का कितना है हमारा 5550 और closing stock का नहीं बताया इसने closing stock बस इसने केजी में बता दिया कि हमारा कितना 450 kg का यानि यहाँ से minus हो जाएगा closing FG 450 kg ठीक है ना इसका rate निकालना पड़ेगा question में कहता है the stock of finished mixer at the end 2017 is the valued factory cost इसका जो value निकालना है वो factory cost के हिसाब से निकालना है मतलब जो यहां का पहले हम इस पर निकालते थे ना अब यहां से लेके निकालना आप question ने बोल दिया यह हाँ आप यहां से rate निकालना है क्योंकि question ने यहां पर बोला हुआ है otherwise हम कहां से निकालते थे इसमें बोल दिया थे यहीं से निकालेंगे आगे कहता है question में the purchase price of material remain unchanged जो हम समान खरीद रहे हैं वो कभी change हुआ ही नहीं unchanged रहा दुबारा देखो दा purchase price of raw material remain unchanged throughout the year अब ध्यान देना हमने unit कितने purchase किये थे purchase किये थे मैंने 1,80,000 का लेकिन कितने kilo एक unit का rate निकालो 1.15 अब जो यह 1200 kilo बचा है न हमारा अब आपके उपर depend करता है कि मानो क्या या तो पुराने वाले में से बच रहा है तो पुराने वाले में से अगर बचता है तो एक रुपे का ही होगा क्योंकि पुराना stock opening कितने का था 2000 kilo 2000 रुपे का यही बोला ने starting में बच्चा है इसमें से तब तो एक से multiply करेंगे अगर बच्चा है नए वाले में से तो multiply किस से हो जाएगा कि समझ मैं तो 1200 इंटू में 1.125 तेरह सो पचास कि जो आएगा यहां value लिख लेंगे यह नहीं आये देखो अब हमारे पास जो है ना opening में stock था वो था 2000 किलो कितने रुपय का यह amount है और यह kg है फिर हमने समान खरीदा भी है कितने 1,60,000 किलो 1,80,000 का अब इसी में से कुछ समान बच गया है कितने का समान बचा है 1200 किलो बचा है 1200 केजी बचा हुआ है ठीक है ना अब 1200 किलो किस में से या थो नए वाली में से बचा होगा 1200 किलो समान या पुराने में से बचा होगा तो नए वाला तो 1.125 का है तो इससे multiply कर देंगे तो हमने माना है कि पुराने वाला बेच दिया होगा या use कर लिया होगा बचा किस में से होगा नए वाले में सो तो नए वाले के rate से multiply करके 1350 ठीक है इसके बाद यह हैगा 2000 प्लस 180 माइनस 1350 10 sorry 180 650 अब देखो यहाँ पर एक वेजिस में मुझे थोड़ा सा confusion है वेजिस कहाँ से रिलेटिट बोलता है फेक्टरी वेजिस ठीक है ना इसने बोला है फेक्टरी वेजिस कितना है अब यहाँ पर question में कहीं भी clarity नहीं दिया कि यह productive है या unproductive देखो फेक्टरी वेजिस प्राइम कॉस्ट के अंदर जाएगा है फेक्टरी उबरहेट में जाएगा है यह ऐसे नहीं पता चलता प्रोड़क्टिव वेजिस कहां जाता है हमारा फेक्टरी में प्राइम में और प्रोड़क्टिव के बाद अगर देखा जाए आपका हो unproductive वो जाता है फेक्टरी में लेकिन फिलाल के लिए हमें यहां क्या पता है productive या unproductive कुछ नहीं बताया तो मैंने productive मान के इसको कर दिया अब इसका answer निकालते हैं 10650 प्लस में 178650 प्लस में 18500 यह आगया 377 800 समझ में आए ना ओल्दो आप नीचे भी मान सकते हो फेक्टरी में और नोट दोगे कि हमने माना यह है इसका फेक्टरी ओवर हैड हम वर्किंग नोट नमबर वन से ली लेते हैं जो कि यह है 24,250 81,70 30,400 18,000 153 040 ठीक है 153 040 प्लस 377800 यह आगया हमारा 53 0840 यह माइनस कर देंगे तो 7250 माइनस 5550 यह 1700 आगया चलो 1530 1530 840 प्लस 1700 यह आगया 53 2540 समझ मैं ही बात यह यहां से निकालना हमें क्या cost of तो सबसे पहले यह तो पता करो भाई production कितना किया आपने ठीक है ना तो sales is equal to opening FG plus production minus sales पता है हमें कितने unit थे बताये question में देखो आपको एक लाग एक लाग 53,050 sales opening कितना था production X closing हाँ kilo बताना है क्योंकि यहां पर हमेशा unit लगेगा rupees नहीं लगेगा हर बार मैं बोलता हूँ इससे लिख लेना formulae से जब भी निकालेंगे तो rupees का लेना देना नहीं है हमेशा unit, kilo, ton जो भी होगा उससे निकालेंगे closing नहीं finished goods लेंगे यहां पर closing 1200 तो हमारा raw material का है ठीक है नहीं ठीक है यहां पर अगर हम इसे solve करें तो 1530,50 minus में 500 और plus में 450 तो यह आगया 153 production अब पर यूनिट कॉस्स निकाला जा सकते पर यूनिट अभी admin डाला नहीं है मैंने डाल दोगा मैं भी पर यूनिट कॉस्ट क्या होगा भाई पर यूनिट कॉस्ट पर यूनिट कॉस्ट रहेगा हमारा पर यूनिट कॉस्ट रहेगा हमारा 53 2 5 4 0 divided by 1 53 तो 5 3 2 5 4 0 1 50 3.480 आ गया multiply कर दो 3.480 multiply 450 यह आ गया मेरा 1566 minus करेंगे 1750 minus 1566 यह आ गया 184 ठीक है ना admin के खर्चे भी डाले नहीं है यहाँ पर आ जागा admin working note 1 से 2 से तो admin देखो 17220 18200 यहाँ के 554 20 55420 ठीक है यहाँ आएगा यह 55420 प्लस 5325 यह आ गया 58 79 इसमें 184 प्लस कर देंगे 588 144 अब इसको प्लस कर देते हैं प्लस 18,000 64 7644 एक दो रपे का फरक आ सकता है profit profit माइनस नौ लाख 18,000 270 356 270 यहाँ पे profit नहीं बताया cost of sales हमारे कितना आ रहे prime cost ठीक आ रहे factory cost ठीक आ रहे नहीं आ रहा है क्योंकि scrap का यहाँ पे हो सकता है एक बार इसका total सही से कर ले ना तो हमारा कितना आ रहे है 32,500 यहाँ totaling में mistake है देखो एक बार opening और closing को तो एक बार आप इसको देखना यह मैंने minus करना था पर मैंने total कर दिया 144 870 तो यहाँ पे लेंगे 144 अब आएगा बिलकुल आएगा कैसे नहीं आएगा यहाँ तो आपने वो total गलत किया है 522 524 आ रहा है फिर total इसका गलत किया आपने question number 10 देखना कहता है आपको निकालना है value of raw material consume total cost of production cost of goods sold और आगे निकालना है the profit margin profit यहाँ टोटल मिलाके अगर आप cost sheet बनाते हो तो सारा result मिल जाएगा इक करके सबसे पहले opening stock raw material का given है तो opening stock raw material का अगर हमें given है तो हम लिखेंगे यहाँ पे opening stock of raw material पांच हजार इसके बाद raw material है प्लस यहाँ पे आगे गीवन है आपको फिनिस गूड्स का उभी ओपनिंग है तो फिनिस गूड्स का फिनिस गूड्स के जिगह पर रख देते हैं कहां आता है हमारा cost of production के बाद opening FG कर देता हूँ इसे और यह 4000 है कितने unit वगर है यह तो नहीं दिया closing raw material का माइनस हो जाएगा closing और यह है 4000 और FG का भी closing माइनस हो जाएगा closing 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 FG का 5000 अब यहां पर तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं consume का formula होता है opening stock plus में production नहीं प्लस में purchase minus closing हमारा starting में जो मैंने बताया था तीनों को arrow करके कैसे consume भी बोलता है कि आगे कहता है raw material purchase पचास हजार का तो यहीं पचास हजार लिख देते हैं purchase purchase अब एक हजार इक्यावन हजार आ गया ठीक है चलो wages paid to labor direct expense से यहीं आ जाएगा wages paid यही consume है जो मैंने यह लिखा है consume है तो wages paid कितना है हमारा यहीं आपका चार्जिबल expense यहीं आएगा बताये था मैंने is a direct expense amount के चार्जिबल expense चार्जिबल expense के बाद आपका क्या दे रखा है factory rent तो factory overhead यहाँ आएगा overhead यहां लिखा मैंने working note number one overhead factory overhead आपका rent में कितना है हमारा पाँच हजार फैक्ट्री आपका heating पावर पावर भी यहीं आएगा पावर कितने का है दो हजार फैक्ट्री heating and lighting यहीं आएगा अमा यह भी दो हजार इसके बाद experimental expense एक फैक्ट्री इंस्वारेंस यहीं आएगा अब experimental expense और research and development भी होता है पहले तो यह हजार लग देते एक्सपेरिमेंटल कहां पर होता है एक्सपेरिमेंटल फैक्टरी में ही होगा हमारा और experimental expense होता है हमारा एक फांसार रुपाइथ शर्पाइब फैक्सपेरिमेंटल expense के बाद होता है सेल और वेस्टेज माटीरियल वेसिटेज माटीरियल का क्या सेल्स अब देखो वेस्टेज माटीरियल बोला है तो आपके पास मैंने बोला था दो अल्टरेनेट उस नरे आप या तो फैक्टरी मेंस करो वेस्टेज मेटिरियल को या करो यहां तो आप जहां मर्जी से कर दो आपका अंसर में कोई फरक नहीं पड़ेगा नोट देंगा तो मैं यहां से माइनस कर देता हूं कि वेस्टेज क्योंकि यहां वर्ड ना मटीरियल है और मटीरियल यहीं पर आता है हमारा तो कितने का वेस्टेज मटीरियल है? 200 का इसके बाद ओफिस मेनेजमेंट सेलरी, एडमिन का पार्ट हुआ, यहां आएगा ज्यादा तो है नहीं, यहीं लिख देता हूं 4,000 इसके बाद सेलरी के बाद देखाए, ओफिस प्रिंटिंग स्टेशन रही है, यहीं आएगा बताओ कितने का है प्रिंटिंग 200, simple simple expense है, commission on travel agent, traveling agent, traveling agent, और पहले salary to commission है, salesman का, यहां का पार्ट है selling and distribution salary अब salary salesman का कितना है 2000, इसके बाद आपका commission on traveling commission on traveling कितना है 1000 रुप है ठीक है, last में sales, एक लाक रुप है तो sales की जगह पर हम sales लिख देते है एक लाक ठीक है, अब totaling का बस process है इसका total 5000, 4000, 9000, 1500, 10,500 working note number one 10,500 20,000, 2200, 73, 200, ठीक है factory cost यहां से आ जाएगा, 10,500 10,500, 83, 700, ठीक है production, plus 4000, plus 200 87, 900, 1000 minus कर देंगे तो क्या आएगा, 86, 900 अब यह आ जाएगा, इसमें कितने जोडने है हमें 3000, जोडने हैं न, तो 89, 900, चेक करो जो जो बोला था एक एक कर गे profit कितना है question मैं बताओ, 10,100 कहीं calculation भी चेक कर लेना answer चेक करो, देखो सबसे पहले 50,800 है हम, नहीं, consume 50,800, क्योंकि 200 रुपे न, consume में से minus होना है, कौन सा, क्योंकि consume जो भी factory से था वो, इस वज़े से यहाँ पर आ रहा है आपका पहला point clear, उसके बाद 87,500 है हमारे कितना है, दूसरा point इसने क्या पूछा था total cost of production, ठीक है न, तो total cost of production कितना है, यह, cost 87,900, यहाँ 500 था, इसके आद 89,500, 10,500, 10,100 है, 89,500, यानि कहीं न कहीं mistake करा है, या तो amount आपने उपर यह 200 minus है न, यह प्लस कर दिया, तो यह 73,000 आ जाएगा, नहीं, 72,800 है, ठीक है, अब total करते है, 72,800, प्लस 10,500, 83,300, इसके बाद प्लस 4000, 87,500, इसका आजाएगा आपका 86,500, इसके बाद इसको करेंगे तो क्या आजाएगा, 86 और 3, 89 और यह 10,500, अब ठीक है, एक mistake के वेशे सारा काम खराब होगे, अब नोट करिया, प्लस्टार कर्वेटित